Very very good evening to all of you. तो आज से हम अपने मैक्रो का सेशन कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा रिमाइंड करवा देता हूं, लास्ट क्लास कहां पे थे हम। लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था मनी फ्लो के बारे में, जहां पर हमने टू इकोनॉमी मॉडल को लिया था। टू इकोनॉमी मॉडल में एक हमने सेक्टर रखा था फर्म और एक सेक्टर हमने रखा था हाउस होल्ड। और हमने वहां पर यह समझा था कि सबसे पहले हाउस होल्ड फर्म क्या करती है कि हाउस होल्ड को जो है फैक्टर पेमेंट करती है। फैक्टर पेमेंट क्या होता है कि जैसे कि एक फर्म के पास में लेबर होते हैं, फर्म के पास में एंटरप्रेन्योर होता है जो कि उस फर्म को चला रहा है, फर्म के पास में कैपिटल होता है, फर्म के पास में लैंड होता है। ये सारे फैक्टर हैं। तो फर्म के पास जो फर्म लैंड को यूज करती है तो इसके रिस्पेक्ट में वो रेंट पे कर देती है हाउस होल्ड को। फर्म जो लेबर यूज करती है तो उसके बदले में वेजेस दे देती है, कैपिटल यूज करती है इंटरेस्ट दे देती है। इसी तरीके से फर्म जो है इन फैक्टर्स का यूज करने के बदले में फैक्टर पेमेंट करती है हाउस होल्ड को, जो कि फैक्टर पेमेंट क्या क्या है, आपका रेंट है, वेजेस है, आपका इंटरेस्ट है एंड आपका एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट दे देती है। तो ये चारों के चारों क्या है, फैक्टर पेमेंट है जो कि फर्म से हाउस होल्ड की तरफ जाता है। और हाउस होल्ड के पास में जो ये फैक्टर पेमेंट जो रिसीव करती है, हाउस होल्ड क्या करती है, इसका इसको फाइनल गुड्स के कंजम्पशन पर एक्सपेंड कर देती है। फिर ये पैसा वापस फर्म तक पहुंच जाता है और इस तरीके से वो पैसा जो फर्म ने हाउस होल्ड के पॉकेट में डाला था, हाउस होल्ड ने वापस फर्म पे डाल दिया, फर्म ने फिर से वो फैक्टर सर्विसेज को यूज कर करके फैक्टर पेमेंट करा और फिर से ये पैसा हाउस होल्ड ने कंजम्पशन में फर्म के जेब में डाल दिया। तो ये इस तरीके से सर्कुलर फ्लो चलता रहता है, मनी सर्कुलर फ्लो चलता रहता है। और इसका फायदा क्या होता है, इसका फायदा ये होता है कि इस मनी इस सर्कुलर फ्लो से क्या होता है कि फैक्टर सर्विसेज फर्म को मिलते रहते हैं और उससे गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होता रहता है। और आज देखिएगा हम कितने सारे गुड्स एंड सर्विसेज को जो है यूज कर करके अपने जीवन को आसान बना करके बैठे हैं। तो ये इसका एक बेनिफिट होता है जो कि लास्ट क्लास में हमने सर्कुलर फ्लो के बारे में इस चीज के ऊपर हमने अच्छे से डिटेल में समझा भी था। क्लियर है जी? बात करते हैं अब आज के क्लास में क्या होने वाला है। हमारा सर्कुलर फ्लो उस समय टू इकोनॉमी मॉडल था, जहां पर सिर्फ और सिर्फ हमने दो ही सेक्टर लिए थे, एक हाउस होल्ड सेक्टर लिया हमने और एक हमने फर्म सेक्टर लिया। आज हम जो है थ्री इकोनॉमी मॉडल पे भी जाएंगे और फोर इकोनॉमी मॉडल पे भी जाएंगे, दोनों पर हम जाएंगे, दोनों को समझेंगे। चलिए सबसे पहले उसको उस पर जाने से पहले, थ्री इकोनॉमी मॉडल पे जाने से पहले आप saving and and investment in economy के बारे में समझेंगे कि क्या है सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट। देखिएगा, अब आपके मन में एक डाउट आया होगा कि सर ऐसा तो होता नहीं है कि फर्म ने जो फैक्टर पेमेंट करा हाउस होल्ड के पास में, फॉर एग्जाम्पल मैं समझाने की कोशिश क-, आपको करता हूं, समझने की आप कोशिश कीजिएगा, ठीक है जी। एक इमेज से समझाने की कोशिश करता हूं। चलिए, ये हो गया फर्म, ठीक है जी, यहां पे मैं लिख देता हूं ये फर्म हो गया, ठीक है, और ये हो गया आपका हाउस होल्ड। एक आपका क्या हो गया, एक आपका जो है हाउस होल्ड हो गया, ठीक है। अब मैं बात करता हूं, एक फर्म क्या करती है, फैक्टर पेमेंट करती है। एक फर्म क्या क्या देती है, एक फर्म रेंट देती है, एक फर्म जो है वो वेजेस पे करती है लेबर को, एक फर्म जो है वो कैपिटल के बदले इंटरेस्ट पे करती है, एक फर्म जो है वो प्रॉफिट पे करती है। ये सारे के सारे फैक्टर पेमेंट फर्म एक हाउस होल्ड को देती है। लेकिन आप भी इस बात को जानते हैं कि आपके पास में वेजेस, अगर आपके पास में जितना भी वेजेस आया, मान लो कि पापा की जो सैलरी महीने की बीस हजार रुपए है, तो आपको पता है कि सारा का सारा कंजम्पशन पर खर्च नहीं होता, ये आप भी जानते हैं। बीस हजार रुपए में से मान लीजिए कि आपका अट्ठारह हजार रुपए खर्च हुआ, तो फर्म के पास रिटर्न में कितना जाएगा, अट्ठारह हजार रुपए ही रिटर्न में गया। तो दो हजार रुपए की क्या हुआ, वो जरूर दो हजार रुपए सेविंग में चला जाता है। मानते हैं इस बात को? इस चीज को समझने की कोशिश कीजिए। वो दो हजार रुपए क्या चला जाएगा, वो सेविंग में रख लेते हैं, इस बात को तो आप मानते हैं। जबकि इससे पहले लास्ट क्लास में हम ये पढ़ रहे थे सर्कुलर फ्लो में कि फर्म जो भी फैक्टर सर्विसेज के बदले में जो भी फैक्टर पेमेंट करती है वो सारा फाइनल गुड्स के और उसके कंजम्पशन पर एक्सपेंड हो जाता है, वापस सारा पैसा फर्म पे पहुंच जाता है। लेकिन मान लीजिए एज अ वेजेस अगर फर्म ने ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज पे करा तो उसमें से तो अट्ठारह हजार रुपए ही एक्सपेंडिचर हुआ, फर्म तक अट्ठारह हजार ही वापस लौट के गया, दो हजार रुपए तो ये पॉकेट में रह गए, ये सेविंग कर लिया, क्योंकि सेविंग का नेचर होता है। इसी तरीके से किराया जितना आता है वो सारा का सारा खर्च नहीं कर देते हैं, उसमें सेविंग कर लेते हैं, इंटरेस्ट भी सारा खर्च नहीं होता है। तो कहीं ना कहीं इकोनॉमी में एक प्रोसेस है, क्या सेविंग। तो मैं आपको ये बता रहा हूं कि सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट, तो इसका तो एक इफेक्ट समझ में आएगा आपको। अब एक बात बताइए, आप पहले मेरी बात समझिएगा कि फर्म ने बीस हजार रुपए का माल बनाया और इन्होंने खर्च अठारह हजार रुपए ही करा, तो फर्म का तो अठारह हजार रुपए का सामान बिका, तो दो हजार रुपए का सामान तो फर्म में ही रह जाएगा ना, वो बिकेगा नहीं, तो अनसोल्ड स्टॉक हो जाएगा फर्म के पास में, अनबिका माल बच जाएगा फर्म के पास में। बताइए जरा, अब जब फर्म के पास में, बात समझिएगा, फर्म ने इनसे बीस हजार रुपए का काम लिया और बीस हजार के गुड सर्विसेज का प्रोडक्शन करा और ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज पे कर दिया, लेकिन उन्होंने अठारह हजार रुपए ही खर्च किए, बाकी दो हजार सेविंग कर लिया, तो गुड्स कितने का, अठारह हजार रुपए का ही जाएगा, बाकी दो हजार रुपए का जो गुड्स एंड सर्विसेज है वो फर्म के पास में ही बच गया। इसे कहते हैं अनसोल्ड स्टॉक, अनबिका माल बच गया।
लेकिन अनसोल्ड स्टॉक बहुत जो है डेंजरस सिचुएशन होती है किसी भी इकोनॉमी के लिए, किसी फर्म के लिए। अब एक बात बताइए कि अगर मेरे पास में या इकोनॉमी के अंदर अनसोल्ड स्टॉक है, अनबिका माल है, तो अब फर्म वापस से क्या उतना प्रोडक्शन करेगी? नहीं करेगी, क्योंकि वो वेट करेगी पहले मेरा ये सामान बिक जाए। तो इससे क्या होगा कि इससे वो वापस जो है उस हिसाब से प्रोडक्शन नहीं करेगी, जिससे कि अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट हो जाएगा, इकोनॉमी के अंदर बेरोजगारी की अवस्था पैदा होगी। तो ये एक भयंकर स्थिति है। लेकिन इस स्थिति से कैसे बचा जाता है, इस स्थिति को आप समझिएगा। इस स्थिति से हम कैसे बच सकते हैं, इस बात को समझिएगा। क्या होता है, जो हाउस होल्ड ने दो हजार रुपए जो बचाए, समझिए इस चीज को, हाउस होल्ड ने जो दो हजार रुपए बचाए, ये दो हजार रुपए क्या हुआ कि रखेगा कहां पे हाउस होल्ड? एक जगह है जिसका नाम है बैंक। क्या नाम है इसका? एक जगह है जिसका नाम है बैंक। तो ये हाउस होल्ड बैंक में जाकर के अपना पैसा जमा करवाते हैं। आप अपने परिवार को देख लीजिए, क्लियर है? बैंक में आ गए दो हजार रुपए। अब बैंक में दो हजार रुपए आए तो क्या हुआ, ये फिर से फर्म पहुंच गई बैंक के पास में, और बैंक के पास में क्या करा इसने, एक लोन ले लिया। किससे? बैंक से। तो ये दो हजार रुपए वापस कहां पर पहुंच गया, एक हाउस होल्ड के पास, एक फर्म के पास पे पहुंच गया। फर्म लोन लेकर के क्या करती है बैंक से, जो है अपना जो कुछ प्लांट एंड मशीनरी मतलब कैपिटल गुड्स में इन्वेस्ट कर देती है, एक नए प्लांट लगा देती है। तो उससे क्या हुआ कि जो वो सेविंग है वो सेविंग वापस फर्म तक पहुंच जाता है वो पैसा, और वो सर्कुलर फ्लो चलता रहता है। लेकिन जरूरी यह है कि जो पैसा है वो बैंकों के थ्रू वो एक इन्वेस्ट हो जाए, तो जो इसकी सेविंग है वो वापस इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट हो जाने से वो जो लीकेज होता है ना, जो दो हजार रुपए का लीकेज हो गया, जो पैसा इकोनॉमी से हट गया था, उसको बैंक में डाल देने से वापस वो इकोनॉमी के अंदर पैसा आ जाता है और फिर से गुड्स एंड सर्विसेज का जो है प्रोडक्शन का प्रोसेस शुरू हो जाता है। अब आप फर्म का मतलब यह मत समझिए कि मैं उसी फर्म की बात कर रहा हूं जिसका अनसोल्ड स्टॉक बच गया। सभी फर्मों को एक यूनिट के रूप में माना गया है, उसको हम एक फर्म के तौर पर देखिए। आप भले ही उस फर्म ने जिसका अनसोल्ड स्टॉक बचा उसने लोन नहीं लिया हो, किसी और फर्म ने लोन लिया हुआ हो, लेकिन वो भी क्या करेगा, बिजनेस स्टार्ट कर करके वो भी तो रोजगार देगा। वो पैसा इकोनॉमी में गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन में यूज में तो आ रहा है ना। तो पहले आप इस प्रोसेस को समझ पाए, आप इन्वेस्टमेंट एंड सेविंग के इस अप्रोच को। तो क्या कहता है ये? ये कहता है वास्तव में परिवार क्षेत्र अपनी समस्त आय को व्यय नहीं करता है। आप समझिए इस बात को, जो हाउस होल्ड है अपने एंटायर इनकम को वो एक्सपेंडिचर में कन्वर्ट नहीं करता है, उसका कुछ भाग वो बचा लेता है। परिवार क्षेत्र द्वारा की गई बचत देखेंगे, In reality the household sector does not spend all its income, rather it saves a part of it. ठीक है ना। The saving affected by the household sector will be a short और monetary withdrawal from the circular flow of the national income. उसकी सेविंग क्या करती है, जो सर्कुलर फ्लो में से वो क्या कर देती है, विड्रॉल कर देती है। मॉनेटरी विड्रॉल कहते हैं उसको। जो 2000 रुपए है उसको मैं मॉनेटरी विड्रॉल कहूँगा। Monetary withdrawal. The total income of household sector will not reach the producing sector in the form of the consumption expenditure. जो हाउस होल्ड का टोटल इनकम हुआ था वो सारा का सारा वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर तक नहीं पहुँच पाता है कंजम्पशन के तौर पे। पहले बताइए ये बात समझ में आया या नहीं आया? क्लियर है? लेकिन अगर वो बैंक में डिपॉजिट करते हैं, बैंक में ही सेविंग करते हैं जनरली लोग, तो बैंक के थ्रू वो पैसा वापस हाउस, अ, फर्म तक पहुँच जाता है। फर्म क्या करता है, उसको कैपिटल गुड्स के अंदर इन्वेस्ट कर करके और उस पैसे को फिर से इकोनॉमी के सर्कुलर फ्लो के अंदर वो पैसा इन्वॉल्व हो जाता है। हाँ, वो खतरनाक है कि आपने पैसा बचाया, घर में गड्ढा खोद के उसमें दफा, उसमें दबा लिया, वो पैसे जो है ना वो इकोनॉमी को कहीं ना कहीं हार्म करते हैं, इकोनॉमी को वो नुकसान पहुंचाते हैं, क्योंकि इकोनॉमी से विड्रॉ हो जाता है। मॉनेटरी विड्रॉल की वजह से इकोनॉमी की कैपेसिटी कम हो जाती है गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन की, और जब गुड्स सर्विस का प्रोडक्शन कम होगा तो पता है आपको कि वहाँ से आपकी जो है, अ, एक तरीके से रिसेशन भी आ सकता है और इन्फ्लेशन भी जा सकता है, खासकर पॉसिबिलिटी रहती है इन्फ्लेशन आने की, महँगाई आने की। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? इसलिए तो आप पढ़ रहे इकोनॉमी, थोड़े आप समझदार हो जाएँगे, थोड़े नहीं ज्यादा समझदार हो जाएँगे, थोड़े तो आप अभी ही हैं। देखिए अब क्या कह रहा है, इसका अर्थ हुआ कि फर्में उत्पादक क्षेत्र का उत्पादन उनकी बिक्री से अधिक होगा। मतलब कि, अ, जितना भी प्रोड्यूस करा प्रोडक्शन सेक्टर ने उतना उसका सेल नहीं हो पाया, क्योंकि फर्म ने पूरा पैसा खर्च किया ही नहीं कंजम्पशन पर। जितना उन्होंने उत्पादन करा और उसने खर्च कुछ सेविंग कर ली, तो फिर क्या हुआ कि सारा सेल नहीं हुआ, कुछ अनसोल्ड स्टॉक हो गया। किंतु यह एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा फर्मों की बिक्री को सर्जित आय के बराबर किया जा सकता है। तो अब क्या कह रहा है ये, it means the production of the firm will be more than their sales. जितना प्रोडक्शन करा वो सेल से ज्यादा है। But there is one method of the equating the sales of the firm with the income generated. The firm may be assumed to produce capital, uh, which will be the bought and sold among the producers themselves. तो यहाँ पर एक काम कर सकती है फर्में, क्या नए नए फर्में लगेंगी और वो क्या करेंगी, वो पैसा बैंकों से लोन के तौर पर लेगी, तो जो वो आपका मॉनेटरी विड्रॉल था वो वापस फर्मों तक पहुँच जाएगा और फर्में उसको क्या करेंगी, कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन कर करके या कैपिटल गुड्स जो है उसका बाय कर लेगी। If the total investment I, investment को किससे बताते हैं, आई से। If the total investment I of producing sector is equal to the total saving S, मतलब ये I इक्वल्स टू एस, जितनी सेविंग हुई सारा का सारा बैंकों में इन्वेस्ट हो गया, इसको इन्वेस्टमेंट कहते हैं। अगर आपने अपना पैसा बैंक में रखा है तो वो आपकी सेविंग इन्वेस्ट, आपने जो बचाया घर में पैसा वो सेविंग बैंक में रख दिया तो वो इन्वेस्टमेंट हो जाता है। क्यों? उस पर आपको ब्याज इंटरेस्ट मिलता है या नहीं मिलता है? मिलता है ना, इनकम जनरेट हो जाती है ना आपकी, इसलिए उसको इन्वेस्टमेंट कहते हैं। क्लियर है? Of the household sector then the economy will be once again in the equilibrium model 2। अब मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कैसे और क्या होता है। देखिएगा, हमने, अ, टू इकोनॉमी मॉडल समझा था लास्ट क्लास में, लेकिन उसके अंदर सिर्फ हमने फर्म लिया था और हमने वहां पर हाउस होल्ड सेक्टर लिया था और हमने ये अज्यूम किया था कि हाउस होल्ड सेक्टर अपने एंटायर इनकम को गुड्स एंड सर्विसेज के कंजम्पशन पर एक्सपेंड कर रहा है। लास्ट क्लास में हमने ये पढ़ा था, उसके अंदर हमने कैपिटल मार्केट नहीं लिया था। जैसा कि आप आज की क्लास में देख रहे हैं कि मैं वही दो टू इकोनॉमी मॉडल समझा रहा हूं आपको, but with the capital market. यहां पर मैंने कैपिटल मार्केट भी ले लिया है। क्या हुआ जरा पहले आप समझिएगा। शुरुआत करते हैं हम यहां पर प्रोड्यूसिंग सेक्टर से। प्रोड्यूसिंग सेक्टर मींस फर्म से। सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले आप देखेंगे ये फर्म जो है ये क्या करेगा, फैक्टर पेमेंट करेगा हाउस होल्ड को। फैक्टर पेमेंट करेगा क्या, वो हाउस होल्ड को वेजेस पे करेगा क्योंकि उसका लेबर इस्तेमाल कर रहा था ये, उसको रेंट देगा क्योंकि उसका लैंड यूज कर रहा था, उसको इंटरेस्ट देगा क्योंकि उसका कैपिटल यूज कर रहा था, उसका प्रॉफिट देगा क्योंकि वो उसका एंटरप्रेन्योर यहां बैठा था। तो एक फर्म ने क्या करा, फैक्टर पेमेंट करा। फैक्टर सर्विसेज के बदले में जो पेमेंट की जाती है वो फैक्टर पेमेंट होता है। और फैक्टर पेमेंट में क्या हुआ, उसने रेंट दिया, उसने वेजेस दिया, इंटरेस्ट दिया एंड प्रॉफिट दिया, और इस तरीके से हाउस होल्ड सेक्टर में चला गया। और हाउस होल्ड सेक्टर ने क्या करा, उसको कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करा, उसका कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करके फर्म तक पहुंचा दिया। लेकिन सारा का सारा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर नहीं करा, हाउस होल्ड ने कुछ पैसा क्या करा, सेविंग कर दिया। कहां पर, कैपिटल मार्केट में जाकर के कुछ पैसे को सेव कर दिया। और कैपिटल मार्केट से इन्वेस्टमेंट और लोन किसने ले लिया, प्रोड्यूसिंग सेक्टर ने ले लिया। तो यहां पर क्या हुआ, वापस पैसा आपका प्रोड्यूसिंग सेक्टर तक पहुंच गया और इकोनॉमी फ्लो चल रहा है। इस बात को आप समझे या नहीं समझे? किसी को कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज बताइए जरा। बीच में आपकी क्लासेस इसलिए यहां पर, अ, जो है ऑफ दिया गया था क्योंकि आपका एक एग्जाम था 9 तारीख को, ठीक है। अब आपकी क्लासेस जो आपका टाइम टेबल है एम डब्ल्यू एफ 5 बजे, उसी टाइम टेबल पर आपकी क्लासेस कंटिन्यू, कंटिन्यूटी बनी रहेगी। निशा, अ, कीर्ति, हीना, अदिति, बताइए जरा किसी को कुछ ऑडियो में वीडियो में प्रॉब्लम है? क्योंकि सोनिया की कंप्लेन आ रही है कि सर कुछ, अ, वीडियो में जो है विजिबिलिटी में प्रॉब्लम है, तो बताएं अगर कोई प्रॉब्लम है तो बाकी बच्चे कमेंट कर करके तो उसको देखते हैं। अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है बाकी बच्चों को तो इसका मतलब है कि फिर उनका अपना नेट इशू हो सकता है।
ठीक है जी, चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अब बच्चे मेरे प्यारे, अब मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं वो उसी बातों को जो है, जो बातें बताई गई हैं वही बातें रिपीट हो रही हैं। क्या? परिवार क्षेत्र जो बचत करता है, जो सेविंग करता है, उसे पूंजी बाजार कैपिटल मार्केट में बैंक, वित्तीय निगमों आदि वित्तीय संस्थाओं के माध्यम से, मतलब हमारी सेविंग जाती कहाँ है? बैंक में चली जाती है, एलआईसी में चली जाती है, पोस्ट ऑफिस में चली जाती है, कहीं भी चले जाए, इन सबको कैपिटल मार्केट कहते हैं। ठीक है जी, कैपिटल मार्केट में हमारी सेविंग जाती है और वे पैसा, अब आप खुद सोचिए जरा, आप मेरी बात समझिएगा, बैंकों के पास में आप पैसा अपना रखवाते हैं, बैंक बदले में आपको ब्याज देता है, तो बैंक कहां से ला रहा है पैसे? बैंक आपको ब्याज क्यों दे रहा है? इतने एम्प्लॉय खर्चा क्या चला रहा है? भाई साहब, जो पैसा आपने बैंक में रखा है, बैंक अगर उस पर आपको पांच परसेंट दे रहा है तो आपके पैसे को आगे पंद्रह परसेंट पर लोन दे रहा है। मतलब एक लाख रुपए अगर बैंक के पास में है तो वो आपको साल का पांच हजार रुपए ब्याज देगा, आपके एक लाख रुपए को उधार चढ़ा कर करके वो पंद्रह हजार रुपए ब्याज सामने वाले से लेगा। तो पंद्रह हजार ब्याज लेकर के पांच हजार आपको दे दिया, दस हजार रुपए बैंक का प्रॉफिट हो गया। उसमें उसने अपने एम्प्लॉय का तनख्वाह भी चलाया और सब कुछ चलाया। आप बोलोगे सर दस हजार में कैसे चलेगा? मेरे लाल, एक लाख रुपए थोड़ी बैंक में डिपॉजिट होते हैं, बैंक में हजारों करोड़ों रुपए जो है जमा होते हैं। पांच पांच हजार करोड़ तो लोग लेके भाग जाते हैं बैंक से। अगर दस परसेंट का मार्जिनल बैंक रख रही है तो बच्चे आप इस बात को जरा समझिएगा, एक करोड़ पर ही दस लाख रुपए हो जाते हैं। और अगर एक ब्रांच ही अगर जो है वो सौ करोड़ रुपए का अगर वो कर रही है तो एक करोड़ रुपए तो उसका वैसे ही हो गया, दस परसेंट का अगर मार्जिन रख रही है तो। और एक करोड़ बहुत बड़ी रकम होती है। मेरी बात समझे ही नहीं समझे? सॉरी, सौ करोड़ रुपए है तो दस करोड़ रुपए, तो दस करोड़ तो बहुत बड़ी रकम हो गई। दो तीन करोड़ रुपए में खर्चा चला लेगी पूरे साल का, और सात आठ करोड़ तो फिर भी बचा लेगी। तो इसलिए बैंक काम करती है, मेरी बात समझे समझे? तो बैंक क्या करती है, बैंक का काम ही है हमसे पैसा एक्सेप्ट करना हमारे डिपॉजिट को, और उसको लोन के तौर पर आगे लोगों को पर्सनल लोन या फिर किसी फर्म को लोन दे देना। क्लियर है जी? ये बात समझ में आपको आई? चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं पहले आपको एक चीज समझा देता हूँ, थ्री इकोनॉमी मॉडल समझाना है मुझे। आ, ये three economy model, three sector model. Three sector में एक नया सेक्टर कौन सा आएगा? अब तक कौन कौन से सेक्टर थे? अब तक एक सेक्टर कौन सा था आपका? फर्म था। एक सेक्टर कौन था आपका? हाउस होल्ड था। अब एक जो नया सेक्टर आएगा वो कौन सी आएगी? वो नया सेक्टर आपका गवर्नमेंट होगा। ठीक है, क्लियर है? वो आपका कौन सा होगा? गवर्नमेंट होगा। एक नया सेक्टर आपका गवर्नमेंट हो गया। थर्ड सेक्टर आपका कौन सा है? गवर्नमेंट सेक्टर है। भाई साहब गवर्नमेंट भी तो है इकोनॉमी में। आपको क्या लगता है मेरे, मुझे जो तनख्वाह मिलती है या फिर जो मुझे मेरी इनकम होती है, क्या वो सारा पैसा मैं कंजम्पशन में खर्च कर देता हूं? नहीं। आप कहोगे सर आप सेविंग भी करते हो, ठीक है। आपको क्या लगता है मुझे जो मेरी इनकम होती है उसको मैंने कंजम्पशन पर और सेविंग पर ही डालता हूं मैं? बिल्कुल गलत। मेरी जो इनकम होती है उसमें से मैं टैक्स पे कर देता हूं। तो जो मुझे फर्म से इनकम हुई, जो फर्मों के माध्यम से मुझे पैसा मिल रहा है, उस पैसे में से कुछ तो मैंने टैक्स में डाल दिया, गवर्नमेंट को दे दिया, सरकार को दे दिया, कुछ मैंने सेविंग कर दी और बाकी पैसा मैंने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करके फर्म को वापस लौटा दिए। लेकिन दो पैसा फर्मों तक वापस कैसे जाएगा? जो मैंने सेविंग की कैपिटल मार्केट में, वो तो कैपिटल मार्केट से वो लोन ले लेगा, वापस चला जाएगा फर्मों का पैसा। लेकिन वो पैसा जो मैंने सरकार को टैक्स दे दिया, तो उसका क्या? वो पैसा भी फर्मों तक वापस चला जाता है। कैसे जाता है सर? गवर्नमेंट क्या करेगी? गवर्नमेंट फर्मों को सब्सिडी दे देगी। सब्सिडी का मतलब समझते हैं क्या होता है? जैसे मान लीजिए पहले एक जो है गैस सिलेंडर हजार रुपए का आया करता था, मतलब हजार रुपए का जो है किसी फर्म को बनाने का खर्चा आया करता था, ठीक है, और जो है पब्लिक उसको पांच सौ रुपए उसको अफोर्ड करती थी। तो पांच सौ रुपए क्या हुआ, गवर्नमेंट हमारे ब्याह पर कंपनी को पे कर दिया करती थी एज अ सब्सिडी। तो इसे हम क्या कहते हैं? सब्सिडी कहते हैं। तो बहुत सारी ऐसी फर्में हैं, जैसे कि मान लीजिए जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस, जो नेसेसरी चीज होती है, अब जो वाइन बना रही है, लिकर बना रही है, उनको थोड़ी सब्सिडी मिलेगा। जो कि फर्टिलाइजर बना रहे हैं, यूरिया बना रहे हैं, उनको सब्सिडी देती है ताकि इनका कॉस्ट कम रहे और ये चीजें सस्ते दामों पर अवेलेबल हो जाएं गरीब किसानों तक, और इससे जो है इकोनॉमी अच्छी तरीके से काम कर पाए। तो गवर्नमेंट क्या कर देती है, सब्सिडी के माध्यम से इस टैक्स का, हमारे टैक्स का पैसा जाता कहां है? हमारे टैक्स के पैसा दो ही जगह जाता है, या तो गवर्नमेंट जो है रेलवे जैसे अपनी कुछ कंपनियां खोल रखी है, अपनी फर्म है गवर्नमेंट की, उसमें लगा देती है, तो फिर भी पैसा फर्म पे पहुंच गया। अदरवाइज किसी अदर फर्म को सब्सिडी देती है, तब भी हमारा पैसा वहां तक पहुंच गया। तो वो पैसा जो है, या फिर गवर्नमेंट एक काम और करती है, क्या सिर्फ बैंक ही लोन देती है? गवर्नमेंट भी तो लोन देती है। एक तो गवर्नमेंट इन्वेस्ट कर देती है। देखिए गवर्नमेंट जो है बहुत सारे काम करती है, गवर्नमेंट के अपने कुछ फर्म भी हैं, जैसे कि एक रेलवे हो गया, ओएनजीसी हो गया, पेट्रोलियम का हो गया, सरकारी कंपनियां भी बहुत हैं, ऐसी बात नहीं है सरकारी कंपनियां नहीं है।
तो सर, तो गवर्नमेंट कंपनियाँ भी चलाती हैं, गवर्नमेंट जो है इन्वेस्टमेंट भी करती है, शेयर मार्केट में भी पैसा लगाती है गवर्नमेंट, कंपनियों में पैसा लगाती है, और गवर्नमेंट सब्सिडी भी देती है। तो जो पैसा गवर्नमेंट में पैसा आता कहाँ से है? गवर्नमेंट में पैसा टैक्स के माध्यम से आता है, और इसी टैक्स के माध्यम को अगर उसने सब्सिडी दे दिया तब भी फर्म पे लौट गया, अगर उसने अपने फर्मों पे लगा दिया तब भी वो फर्म पे पैसा लौट गया, अगर उसने शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर दिया तभी पैसा फर्म पे चला गया। सरकार कहीं भी खर्च करे पैसा वापस कहाँ जा रहा है? फर्म में जा रहा है। मैं इसको एक इकोनॉमिक मॉडल से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, इस थ्योरी को पढ़ेंगे, अभी लौट करके आऊँगा पढ़ाऊँगा। हाँ जी आ जाइए। थ्री सेक्टर इकोनॉमी मॉडल, जिसमें कि मैं कैपिटल मार्केट जरूर लूँगा, जरा समझिएगा आप पहले। सबसे पहले शुरुआत कहाँ से करते हैं भैया? पैसा सबसे पहले कहाँ से जनरेट होता है? पैसा सबसे पहले जो जनरेट होता है वो एक प्रोड्यूसिंग सेक्टर से होता है। सबसे पहले प्रोड्यूसिंग सेक्टर क्या कर रहा है, एक फैक्टर पेमेंट कर देता है चुपचाप से, जो कि वेजेस है, इंटरेस्ट है, रेंट है एंड प्रॉफिट है। ठीक है जी, क्लियर है? तो ये पेमेंट क्या करा, ये एक सबसे पहले हाउस होल्ड को पहुँचा दिया। हाउस होल्ड को पहले पूरा फोकस करते हैं। अब हाउस होल्ड पे जो पैसा आया, हाउस होल्डर ने क्या करा, इस पैसे को, इस पैसे को सबसे पहले क्या करा, अपने जो है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर पे प्रोड्यूसिंग सेक्टर तक पहुँचा दिया। लेकिन आप इस बात को समझिएगा कि आपका जितना पैसा हाउस होल्ड पे गया वो सारा का सारा पैसा जो उसने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर नहीं करा है हाउस होल्ड ने। हाउस होल्ड पे अगर बीस हजार रुपए गया तो इसमें से मान लीजिए पंद्रह हजार रुपए कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करा, ठीक है, बाकी पैसे नहीं करे। कुछ पैसा कहाँ गया हाउस होल्ड से देखिएगा, एक कुछ पैसा तो हाउस होल्ड ने क्या करा, सेविंग में डाल दिया जो कि कैपिटल मार्केट में गया, और कैपिटल मार्केट से बोरोइंग लेकर के वापस पैसा फर्म पे पहुँच गया। बात समझ रहे हैं? और कुछ पैसा हाउस होल्ड से कहाँ गया, हाउस होल्ड ने कुछ पैसे को टैक्स पे कर दिया, गवर्नमेंट को टैक्स पे करा। जो हाउस होल्ड पे जो भी पैसा आया था, जो भी फैक्टर पेमेंट फर्म ने करा था, उसमें से एक तो कंजम्पशन पे खर्च करके फर्मों को लौटा दिया गया पैसा, और बाकी जो पैसा हाउस होल्ड पे था उसमें सेविंग करके कैपिटल मार्केट डाला, कैपिटल मार्केट से प्रोड्यूसिंग सेक्टर ने वापस उठा लिया, और जो है यहाँ से एक टैक्स पे कर दिया गवर्नमेंट को, और गवर्नमेंट ने क्या करा, गवर्नमेंट ने एक्सपेंडिचर कर दिया प्रोड्यूसिंग सेक्टर पे, उसके अपने कुछ फर्म है वहाँ पे एक्सपेंड कर दिया, या फिर अदर वे में गवर्नमेंट ने क्या करा, उसको सब्सिडी दे दिया। तो इस माध्यम से पैसा वापस कहाँ पहुँच रहा है, सारा सारा पैसा जो है जो कि मॉनेटरी विड्रॉल है वापस वो इकोनॉमी में आकर के इकोनॉमी में काम कर रहा है। इस बात को आप समझे या नहीं समझे बताइए जरा, क्लियर है? अब वो इंग्लिश में हिंदी में तो सेम ही बनेगा ना आपका, अलग अलग थोड़ी बनेगा। बताइए जी, पहले बताओ ये बात समझ में आपको आ रही है या नहीं आ रही है, जरा बताइए, आप ईमानदारी से बता दें जी। कैट प्लस गवर्नमेंट जॉब का बैच मंडे से स्टार्ट है आपका, सुबह की टाइमिंग है उसकी एट फिफ्टीन, सुबह सॉरी सुबह आठ बजे की क्लास की टाइमिंग रहेगी उसकी।
चलिए मैं फिर से बता देता हूं क्या हुआ, देखिए जरा। सबसे पहले पैसा कहां से निकलता है? सबसे पहले पैसा एक प्रोड्यूसिंग सेक्टर से निकलता है। किस वे में निकलता है? वेजेस पे करता है लोगों को, इंटरेस्ट देता है जिससे कैपिटल ले रखा है, रेंट देता है, इसका लैंड यूज कर रहा है एंड प्रॉफिट देता है। तो फर्म पैसा पकड़ाती है किसको? हाउस होल्ड को। और हाउस होल्ड उस सारे पैसे को जो है खर्च नहीं करती है, उसमें से क्या करती है, कुछ पैसे को कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करती है और वापस प्रोड्यूसिंग सेक्टर में पहुंचा दे-, देती है। लेकिन जो बाकी पैसा, सारे पैसे खर्च नहीं करे, जो पैसा बच गया वो गया कहां? जो पैसा हाउस होल्ड ने क्या करा, एक तो सेविंग कर ली। सेविंग कहां पर करी? कैपिटल मार्केट में। कैपिटल मार्केट से बोरोइंग हो गई फर्मों के थ्रू और फर्मों में पैसा वो वापस पहुंच गया। और जो पैसा हाउस होल्ड ने टैक्स पे करा किसको? गवर्नमेंट सेक्टर को। गवर्नमेंट ने क्या करा, उस पैसे को जो है एक तरीके से गवर्नमेंट ने एक्सपेंडिचर कर दिया किस पर? फर्मों पे, रेलवे पे खर्च कर दिया, फर्मों पे चला गया पैसा। और या फिर गवर्नमेंट ने क्या करा, इसको सब्सिडी दे दिया, तो वापस फर्मों पे पहुंच गया वो पैसा। तो इस तरीके से सारा का सारा पैसा जो कि एक प्रोड्यूसिंग सेक्टर से निकला था, वो सारा पैसा वापस के वापस कहां पहुंच गया? वो पैसा सारा का सारा, अ, प्रोड्यूसिंग सेक्टर पे रिटर्न आ गया। क्लियर है? ये उसी बात को कहेगा, कुछ नया इसमें बोलने के लिए इसके पास में है नहीं। देखिए थ्री सेक्टर मॉडल, तो थ्री सेक्टर मॉडल में क्या है, this model is more close to the real life situation. मतलब रियल लाइफ सिचुएशन में, रियल लाइफ में तो दो इकोनॉमी मॉडल होता ही नहीं है, आप भी जानते हैं, फर्म और हाउस होल्ड हो, सरकार है ही नहीं, क्योंकि रियल लाइफ में ऐसा है नहीं, वो दूर है थोड़ा रियल लाइफ से, ज्यादा क्लोज थ्री मॉडल है, क्योंकि रियल लाइफ में गवर्नमेंट का रोल होता है। In this model economy activities of government have also been the accounted for. भाई गवर्नमेंट भी यहां पर इकोनॉमी एक्टिविटी कर रही है। However we continue to assume that the economy is a closed economy. लेकिन अभी भी क्लोज इकोनॉमी है, यहां पर अभी फॉरेन से कुछ आया गया नहीं है, अभी देश के अंदर ही काम हो रहा है, इसलिए इसको क्लोज इकोनॉमी मॉडल कह रहे हैं। जो फोर इकोनॉमी मॉडल मैं आपको बताऊंगा उसमें मैं फॉरेन मार्केट भी लूंगा, इसके अंदर मैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट लूंगा। क्लियर है जी? पहले आप इसको समझिएगा। However, we continue to assume that the economy is closed economy. It means the circular flow of income is not influenced by the foreign sector. Three economy model है बेटा, इसके अंदर जो है मैंने फॉरेनर अभी सेक्टर लिया ही नहीं है, फॉरेन सेक्टर, इसलिए ये क्लोज इकोनॉमी मॉडल है और फॉरेन सेक्टर से अफेक्टेड नहीं होगा। क्या कहता है, the income received by the government sector in the form of the tax flow to producing sector in the form of the government expenditure on the goods and services. Producing sector भी तो टैक्स पे करती है। The government also give subsidy to the producing sector and transfer payment to the household sector. Firm, जो फर्म के ट्रांसफर पेमेंट क्या होता है, ओल्ड एज पेंशन दे देना, आपके कॉलेज में स्कॉलरशिप के तौर पर दो हजार तीन हजार रुपए दे देना। जो पैसा सरकार के द्वारा कैश पब्लिक के म-, सहायता के लिए पब्लिक को कैश अकाउंट में डाला जाता है, इसे ट्रांसफर पेमेंट कहते हैं, इसे यूनिलेटरल पेमेंट भी कहते हैं। क्लियर है जी?
A part of income earned by the government, government पे जो भी पैसा आता है is saved that the entire the capital market. भाई सरकार पे जो भी पैसा आता है सरकार सब्सिडी फर्म को दे देगी, ट्रांसफर पेमेंट पब्लिक को वापस रिटर्न कर देगी, या तो उसको जो है कैपिटल मार्केट में सेव कर लेगी। गवर्नमेंट आल्सो टेक्स लोन, भाई सरकार भी लोन लेती है, क्यों नहीं लेती है? गवर्नमेंट लोन नहीं लेती क्या? गवर्नमेंट कंपनी डिवेंचर इशू नहीं करती अपनी कंपनी की? तो वहां पर डिवेंचर इशू करने का मतलब क्या हुआ, वो पब्लिक से लोन ले रही है तो गवर्नमेंट भी लोन लेती है। Loan from the capital market, बैंकों से लोन क्यों नहीं लेती सरकार? सरकारी बैंकों से लोन लेती है। Either to the meet current expenditure, क्यों लोन लेती है? अपने करंट एक्सपेंडिचर को पूरा करने के लिए, to make investment development projects, या तो इन्वेस्टमेंट करने के लिए। क्लियर है जी, ये बात आपको समझ में आई। Economic flow into the government sector in the form of the tax revenue and into the producing sector and household sector in the form of the government expenditure. Model 3, the circular flow of the income accounting for the government activities in the government spends his entire income received in the form of the tax from the producing and household sector. जो गवर्नमेंट है वो एक प्रोड्यूसिंग सेक्टर से भी टैक्स लेती है, मतलब कि फर्मों से भी टैक्स उसके पास में आता है, हाउस होल्ड से भी टैक्स उसके पास में आता है। जो हाउस होल्ड से टैक्स आया तो और जो फर्मों से टैक्स आया, ये सारी जो उसकी इनकम है वो हाउस होल्ड में ट्रांसफर पेमेंट भी कर रही है, वो फर्मों को सब्सिडी भी दे रही है, या फर्मों पर वो एक्सपेंडिचर भी कर रही है। जो पैसा आया वो वापस फर्मों से, वो गवर्नमेंट से निकल रहा है। Then the same will be flow back to these very sector in the form of the subsidies and transfer payment and the other government expenditure. ये पैसा बैक हो जाता है। In this way circular flow of the national income continues to be a state of balance. ये अभी भी बैलेंस बना रहता है। इस पे जो लीकेज होता है, जो इस पे मॉनेटरी विड्रॉल होता है, वो वापस इकोनॉमी के अंदर आ जाता है। क्लियर है जी? अब आगे हम पढ़ते हैं यहाँ पर थ्री सेक्टर इकोनॉमी मॉडल को जो हमने पढ़ लिया, मैंने समझा भी दिया आपको ये। हाँ जी, तो अब, आ, four sector model of the circular flow. तो फोर सेक्टर में चौथा सेक्टर कौन सा इसमें इन्वॉल्व हो जाएगा? चौथा सेक्टर इसमें फॉरेन सेक्टर है। और जब भी फॉरेन सेक्टर आएगा तो फॉरेन सेक्टर आने का मतलब क्या होता है कि हम उनसे इंपोर्ट करते हैं। इंपोर्ट करते हैं तो मतलब क्या होता है, पैसा विदेशों में चला जाता है। और हम एक्सपोर्ट करते हैं तो एक्सपोर्ट करना मतलब सामान को बेचना, विदेशों से पैसा वापस आ जाता है। इस बात को समझते हैं जरा, हम इसको एक फ्लो के माध्यम से समझते हैं। देखिए जरा, ये रहा पूरा पूरा, आप जरा समझने की कोशिश करो। सबसे पहले भैया शुरुआत कहां से होगी? प्रोड्यूसिंग सेक्टर से शुरुआत होगी भैया, ठीक है। कैसे? प्रोड्यूसिंग सेक्टर से सबसे पहले क्या जाएगा? फैक्टर पेमेंट जाएगा, wages, interest, profit and rent. किस पे? हाउस होल्ड पे। वो प्रोसेस सेम रहेगा। हाउस होल्ड क्या करेगी? इसको कंजम्पशन एक्सपेंडिचर पे खर्च कर देगी पैसा, सारा पैसा खर्च नहीं करेगी, कुछ पैसा हाउस होल्ड क्या करेगी? सेविंग कर लेगी, जो कैपिटल मार्केट में चला जाएगा और कैपिटल मार्केट से बोरोइंग के तौर पर ये प्रोड्यूसिंग सेक्टर वापस ले लेगी। हाउस होल्ड कुछ पैसा क्या करेगी? हाउस होल्ड कुछ पैसे को जो है टैक्स गवर्नमेंट को पे कर देगी, क्लियर है। और गवर्नमेंट क्या करेगी? गवर्नमेंट इसको जो है वापस बैक ट्रांसफर पेमेंट के तौर पर वो हाउस होल्ड को वापस पैसा दे देगी।
क्लियर है जी? और हाउस होल्ड, और इसके बाद जो गवर्नमेंट सेक्टर है इसके पास में टैक्स सिर्फ एक हाउस होल्ड सेक्टर से नहीं आएगा, टैक्स इसके पास में प्रोड्यूसिंग सेक्टर से भी आएगा, जो कि गवर्नमेंट जो हाउस होल्ड से इसने जो टैक्स लिया ट्रांसफर पेमेंट करके रिटर्न कर दिया, और जो इसके पास में प्रोड्यूसिंग सेक्टर से जो टैक्स आया सब्सिडी देकर के इसने रिटर्न कर दिया, और कुछ पैसा इसने जो है गवर्नमेंट ने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर दिया जो कि प्रोड्यूसिंग सेक्टर पे चला गया। तो सिर्फ हाउस होल्ड ही कंजम्पशन नहीं करता है, गवर्नमेंट भी कंजम्पशन करती है। गवर्नमेंट कैसे कंजम्पशन करती है? मान लीजिए जो सरकारी अस्पताल है, जो वहां पर दवाइयां जो फ्री में उपलब्ध है वो गवर्नमेंट कंजम्पशन माना जाता है। क्लियर है? जो आपके सरकारी स्कूल है उसमें जो खान, जो मिड डे मील है वो गवर्नमेंट कंजम्पशन माना जाता है। तो गवर्नमेंट जो जैसे परिवार कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर रही है तो पैसा फर्मों तक जा रहा है, तो अगर गवर्नमेंट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करेगी तो पैसा फर्मों तक क्यों नहीं जाएगा? वो मिड डे मील पैसा क्यों नहीं जाएगा? वो मेडिसिन में जो खरीद में खर्च कर रही है पैसा क्यों नहीं जाएगा? मेरी बात समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे हैं आप? क्लियर है? कैपिटल मार्केट से बोरोइंग का मतलब बच्चे, एक फर्म जब बैंक के पास जाती है या किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास में जाती है, इट मींस एलआईसी पे या बैंक पे, जिसके पास में पैसा है वहां जाकर करके उधार लेती है, तो ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जितने भी है जहां पर आप अपना पैसा इन्वेस्ट करते हो उन सबको कैपिटल मार्केट कहते हैं। उन सबको हम क्या कहते हैं? कैपिटल मार्केट कहते हैं। आइए सर्कुलर फ्लो को फिर से एक बार समझते हैं। देखिए जी, बिल्कुल जोरों शोरों से और बिल्कुल जोश से इस बात को हम समझेंगे। देखिएगा, फैक्टर पेमेंट सबसे पहले क्या हुआ, एक प्रोड्यूसिंग सेक्टर ने क्या करा, फैक्टर पेमेंट करा हाउस होल्ड को। ठीक है, हाउस होल्ड ने क्या करा, ये पैसा उठाया, सारा का सारा नहीं बट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर दिया किसको, प्रोड्यूसिंग सेक्टर को। लेकिन हाउस होल्ड से कुछ पैसा कहां हो गया, सेविंग में, और सेविंग से कैपिटल मार्केट में चला गया, और कैपिटल मार्केट मतलब बैंक बैंक में, एलआईसी वगैरह में पैसा रख दिया, बचा जो बचत थी। यहां से पैसा उधार कौन लेके चला गया, प्रोड्यूसिंग सेक्टर उठाकर ले लेके चला गया, जो पैसा सेविंग में हुआ। और परिवार ने कुछ पैसा टैक्स सरकार को दे दिया, और जो सरकार को टैक्स दिया, सरकार ने पैसा वापस भी तो कर दिया ट्रांसफर पेमेंट के तौर पर फैमिली को, हाउस होल्ड को। मेरी बात समझे नहीं समझे? और कुछ पैसा जो कि हाउस होल्ड को नहीं गया है, जो कुछ पैसा सरकार पे बच गया है, सारा पैसा थोड़ी रिटर्न कर देगी, उसको सरकार ने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर लिया। और जैसे हाउस होल्ड ने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करा था, हाउस होल्ड ने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करा था तो फर्मों तक पहुंचा था, ऐसे ही सरकार कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करेगी तो फर्मों तक वो पैसा पहुंच गया। तो चलिए, परिवार का पैसा तो ठिकाने लग गया। अब बात करते हैं हम गवर्नमेंट का पैसा। गवर्नमेंट पे टैक्स कहां से आया, हाउस प्रोड्यूसिंग सेक्टर से आया, और इसने क्या करा, इसको सब्सिडी दे दिया, तो सरकार का पैसा भी ठिकाने लग गया। अब हम बात करते हैं, तीन सेक्टर की तो बात हो गई है, अब बात करते हैं रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, इसकी बात करते हैं। चौथा सेक्टर जो है ये क्या हुआ, यहां पर आप देखेंगे, मेरी बात आप समझेंगे कि अगर हम देखिएगा, अगर आप एक्सपोर्ट करते हैं तो प्रोड्यूसिंग सेक्टर के पास में पैसा क्या होगा, आ जाएगा। अगर आप भाई कोई फर्म अगर एक्सपोर्ट कर रही है, बाहर कोई सामान बेच रही है तो पैसा आएगा, और अगर इंपोर्ट कर रही है तो रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में पैसा जाएगा। अगर हम विदेशों से कोई सामान खरीद रहे हैं, तो फिर विदेशों को पेमेंट करना पड़ेगा ना, तो हमारी पेमेंट बाहर जा रही है। लेकिन अगर विदेशों को बेच रहे हैं तो फिर विदेशों से पेमेंट अंदर आ रही है। तो इस तरीके से वो बैलेंस, ये सर्कुलर फ्लो चलता रहता है। मतलब हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ में नहीं चलता है, लेकिन ये पैसा इसी तरीके से घूमता है। इस बात को समझाने के लिए इकोनॉमी मॉडल है। मेरी बात समझे? ट्रांसफर पेमेंट का क्या मतलब है? जैसे कि मान लीजिए आपके गली मोहल्ले में कोई मांगने वाला आ गया सुबह सुबह कि भैया जो हमें कुछ दान दक्षिणा दीजिए, और आपने उसको दान दक्षिणा दे दिया, बदले में आपने उससे कुछ काम नहीं करवाया, आपने कोई सर की जो है मसाज वसाज, आपने ऐसा नहीं बोला दस रुपए दे करके कि थोड़ा हाथ दबा दे भाई, मतलब कि बिना किसी काम के बदले में आप उसको पैसा दे रहे हो, वो पैसा आपका ट्रांसफर पेमेंट है। मेरी बात समझे समझे? किसी के मदद के तौर पर आप दे रहे हो। जो पापा आपके पॉकेट मनी देते हैं वो ट्रांसफर पेमेंट है। मेरा कहने का मतलब है बदले में कोई रिटर्न में आप गुड्स एंड सर्विसेज नहीं दे रहे हो। मेरी बात समझे? सर गवर्नमेंट हाउस होल्ड को पैसा कैसे देती है? ओल्ड एज पेंशन, जो लोग वृद्धा हैं उसके अकाउंट में पैसा डाल देती है। लेबर कार्ड बनवा रहे हैं आजकल लोग, हर जो लेबर है उसी का लेबर कार्ड नहीं है, बाकी सबका लेबर कार्ड हो चुका है दिल्ली में। तो लेबर कार्ड जो है आ, बनवा रही है तो उसके अकाउंट में पैसा डाल देना। क्लियर है? स्कूलों में आ, पैसा बच्चों के हाथ में पांच सौ हजार रुपए दे देना, इस सबको ट्रांसफर पेमेंट कहते हैं जो गवर्नमेंट करती है लोगों के ऊपर। वो टैक्स का पैसा तो करते हैं। और पूछिए कोई डाउट पे, जो भी छोटे मोटे डाउट हो सारे डाउट पूछिए यार, पूरा सोच समझ के प्रैक्टिकल लाइफ से कनेक्ट करते हुए पढ़ना है आपको। बताइए कोई डाउट है तो। देखिए आंसर्स को मैंने पॉइंट पे लिखने की कोशिश की है। लास्ट टाइम थ्योरी पढ़ने को आपको दिक्कत हो रही थी, मैंने इस तरीके से आपको आंसर को पॉइंटों में लिखा है कि आय के चक्रीय प्रवाह का यह संपूर्ण मॉडल है, ये पूरा ये कंप्लीट मॉडल है। इसमें खुली अर्थव्यवस्था है, ओपन इकोनॉमी मॉडल है, क्योंकि हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। परिवार क्षेत्र है, प्रोड्यूसिंग सेक्टर है, गवर्नमेंट सेक्टर है, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड है, जैसे मैंने समझाया भी है। आय के चक्रीय प्रवाह के दृष्टिकोण से प्रत्येक क्षेत्र दोहरी भूमिका निभाता है, हर क्षेत्र दोहरी भूमिका निभा रहा है। प्रत्येक क्षेत्र दूसरे क्षेत्र को कुछ भुगतान करता है, दूसरे क्षेत्र से कुछ भुगतान प्राप्त भी करता है। सरकार प्राप्त कर रही है और बदले में दे भी रही है। विभिन्न क्षेत्रों में होने वाले आय के चक्रीय प्रभाव को इस क्षेत्रों के निम्नलिखित क्रियाओं के रूप में किया जा सकता है। जैसा आप देख पा रहे हैं, परिवार क्षेत्र उत्पादक क्षेत्र से साधन आय फैक्टर इनकम, जैसे कि वो rent, interest, profit and wages वो लेती है। इसे सरकारी क्षेत्र से कुछ हस्तांतरण भुगतान भी प्राप्त होता है। परिवार में पैसा दोनों तरफ से आता है, फर्मों से भी कमाती है और सरकार भी कुछ अकाउंट में डाल दे रही है। इस प्रकार साधन आय का हस्तांतरण भुगतान के रूप में आय का प्रवाह परिवार क्षेत्र की ओर हो जाता है, जो भी कंजम्पशन करती है। परिवार क्षेत्र अपनी आवश्यकता के उपभोक्ता वस्तु सेवाओं को खरीदने के लिए उत्पादक क्षेत्र को भुगतान कर देती है, पेमेंट कर देती है।
कैपिटल मार्केट के बारे में बच्चे, मैं कैपिटल मार्केट देखिए बीच बीच में अगर आप ज्वाइन होंगे तो कैसे मैं बता पाऊंगा, बार बार रिपीट करूंगा एक बात को। कैपिटल मार्केट क्या होता है? जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं जिसका काम है डिपॉजिट्स को एक्सेप्ट करना, बदले में लोन देना, उसे हम कैपिटल मार्केट कहते हैं। ठीक है, उदाहरण के तौर पर समझिएगा, आप एक बैंकिंग सिस्टम को समझ लीजिए, ये भी एक कैपिटल मार्केट है। बैंकों में पैसा आप डिपॉजिट करते हैं, वो आपके पैसे को, आपकी सेविंग जो इन्वेस्टमेंट हो गई है उस इन्वेस्टमेंट को उठा करके, आपको क्या लगता है आपने आज बैंक में दस हजार रुपए जमा करवाए तो बैंक ने पॉकेट बनाया एक लिफाफा, उस पर आपका नाम लिख करके गले में चाबी लिख करके रख दिया, कभी भी आप लेना होगा तो आपको रिटर्न हो जाएगा। भैया ऐसा नहीं होता है, वो पैसा आपका लोन पे चला जाता है। तो ये जो आपकी सेविंग इन्वेस्टमेंट होती है वो कैपिटल मार्केट में होती है और कैपिटल मार्केट से बोरोइंग होकर के वो पैसा फर्मों तक वापस चला जाता है। क्लियर है जी? फॉरेन सेक्टर क्या होता है? रेस्ट ऑफ वर्ल्ड। जैसे मैं भारत की बात करूं तो भारत को छोड़ करके पूरी दुनिया में जितने भी देश हैं वो सारे फॉरेन सेक्टर में आ जाते हैं। क्लियर है? अगर हम इंपोर्ट कर रहे हैं तो हमारा पैसा विदेशों में चला गया, और अगर हमने एक्सपोर्ट करा तो विदेशों से पैसा हमारे भारत में आ गया। तो जो पैसा गया उस तरीके से पैसा आता भी रहता है, तो इस तरीके से ये सर्कुलर फ्लो चलता रहता है। अब बताइए कोई डाउट है तो भैया? क्लियर है जी?